तो Hi Friends मैं हूँ आपका होस्ट दोस्त Commando Bhai और इतने समय बाद भी बंदे कंफ्यूज हो रहे हैं मशीनों को लेके कि सर मेरे को एक बात समझ में ये नहीं आ रही है कि यार सब बंदे मुझसे ये कह रहे हैं कि सर आप Pulanger Pump का इस्तेमाल कर रहे हो और रिकमेंड जो कर रहे हो HTP pump कर रहे हो। तो देखिए सबसे पहले आपने अपनी ज़रूरतों को तो समझो भाई, अपनी ज़रूरतों को समझना है। अभी कोई कस्टमर आ गया, मैं पॉज कर रहा हूँ। तो सबसे पहले आपने अपनी ज़रूरतों को तो समझना है कि आप एक Washing Centre खोलना चाह रहे हैं। अभी एक भाई का और मैसेज आ गया कि यार मैं दिल्ली में मार्केट में चला गया हूँ, मैं आपको फ़ोन करूंगा, आप फ़ोन रिसीव कर लेना और क्या-क्या सामान लेना है बता देना। भैया ऐसे कैसे बता दें यार, क्या सबसे पहले आपको ज़रूरत। और एक भाई का कमेंट आया कि सर क्या-क्या सामान चाहिए, आप मुझे लिस्ट बना के भेज दो। अरे भैया आपने बनानी है वो लिस्ट है, मैं बना के क्या करूंगा, मेरा तो ऑलरेडी खुला हुआ है, इतना सामान है, मैं क्या चीज़ बताऊं आपको। Washing Centre खोलना मजाक नहीं है, किसी भी बिजनेस को करना मजाक नहीं है। बिजनेस आपने अपनी ज़रूरतों को पहचानना है ना कि यार मुझे कमीज की ज़रूरत है, मुझे जूते की ज़रूरत है, मुझे पैंट की ज़रूरत है। आप लोग, अब दूसरा आदमी थोड़ी खरीद के देगा आपको, या दूसरा आदमी थोड़ी बताएगा यार तू कमीज बना ले, तू पैंट बना ले। तो देखिए अगर आप एक Washing Centre खोलना चाह रहे हैं तो आपने खुद सोचना है पहले कि आपको किन किन चीज़ों की आवश्यकता पड़ेगी। आप उसमें हाइड्रोलिक रैंप लगाना चाह रहे हैं, हाइड्रोलिक जैक लगाना चाह रहे हैं, आप किस तरह करना चाह रहे हैं, सीमेंट का रैंप बनाना चाह रहे हैं, लोहे का रैंप बनाना चाह रहे हैं, आपके पास पानी की क्या व्यवस्था है। अब देखिए HTP और Pulanger Pump में क्या है कि अगर आपके पास बहुत ज़्यादा पानी है, पानी की यानी कोई कमी नहीं है, यानी आप 2000 लीटर फेंको, 3000 फेंको, 4000 फेंको, या किसी दिन आपके पास गाड़ी नहीं आई, आपने कोई इस्तेमाल नहीं किया, तो आपके लिए HTP pump भी ठीक है। अस्सी, तीस लीटर प्रति मिनट पानी फेंकता है, पानी का फोर्स बहुत ज़्यादा होता है, ट्रक ट्रैक्टर बहुत गंदी मिट्टी वाली गाड़ियां भी अच्छे से साफ हो जाती है। Pulanger Pump मैं इसलिए रिकमेंड नहीं करता हूं सभी लोगों को क्योंकि वो उनके पास ऑलरेडी HTP होता है और वो खाली फॉर्म करने के लिए, गाड़ियों में खाली फॉर्म करने के लिए वो सोचते हैं कि भैया Pulanger Pump चाहिए ही चाहिए। ऐसा नहीं है, आप कंप्रेसर प्लस फोम टैंक लेकर भी ये फॉर्म कर सकते हैं। कंप्रेसर से आप मल्टीपल काम कर सकते हैं, कई प्रकार के काम कर सकते हैं कंप्रेसर से। गाड़ियों में हवा भरना, आप ट्यूबलेस टायर का बिजनेस कर सकते हैं, पंचर बनाने का काम भी कर सकते हैं, गाड़ियों में हवा वगैरह करने का भी काम कर सकते हैं, लिफ्ट लगाते हैं तो उसमें भी कंप्रेसर की जरूरत पड़ती है। कई चीज़ें हैं, आप कंप्रेसर का मल्टीपल पर्पज यूज कर सकते हैं। तो उसमें क्या होता है कि एक फोम टैंक आता है और कई लोग क्या करते हैं कि कंप्रेसर में एक फोम गन आती है अटैच करके, उससे भी फोम करते हैं। और कई लोग क्या करते हैं, फोम टैंक रखते हैं, फोम टैंक के थ्रू फोम करते हैं। तो आप ये तरीके भी अपना सकते हैं। और एक आती है फोम बोतल, यहाँ पर रखी हुई है, इस तरह की सैनक्स प्रो की फोम बोतल आती है, इसमें शैम्पू डाला 2 लीटर, इसको पंप किया आपने ऐसे करके, उसके बाद ये स्प्रे से आपने गाड़ी पे फोम कर दिया। इससे भी कर सकते हैं, लेकिन गाड़ी बाहर से धोना इसमें थोड़ा टफ पड़ जाता है, ज़्यादा मेहनत लगती है। जितने में आप दूसरे पार्ट में फॉर्म करते हैं, पहला पार्ट की फोम या तो ज़मीन में गिर जाती है या सूख जाती है। तो इसको तो मैं रिकमेंड नहीं करूंगा कि आप इससे गाड़ी की वॉशिंग करिए। ये इंटीरियर के, की क्लीनिंग के काम आ सकता है, ड्राई क्लीनिंग के काम आ सकता है, काफ़ी चीज़ों के काम आ सकता है।
तो रही अभी तक आपको समझ में नहीं आ रहा है ये कॉन्सेप्ट, तो भाई इसमें हमारी गलती नहीं है। किसी भी बिजनेस को करने से पहले आपने उसके बारे में पूरी जानकारी लेनी है, कौन-कौन सी मशीनें लगनी है, कौन-कौन से इक्विपमेंट लगने हैं, छोटे-छोटे टूल क्या होने हैं, बिजली का कनेक्शन, पानी का कनेक्शन, ये चीज़ें मैं अपने 100 वीडियो में बता चुका हूँ। अगर आपको अभी भी ये जानना है कि यार कौन सा क्या करना है, क्या करना है, तो मेरे पुरानी वीडियो देखो आप और सब्सक्राइब करो इसको तुरंत। अभी तक जिसने सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करो, ये लाल वाला बटन है या जैसा भी तुम्हारे पास बटन आ रहा है दबा दो इसको एक बार, तो मेरे जो भी नए वीडियो हैं आपको काम देंगे ये। अगर आपके पास एक Washing Centre है, अगर आप car washing Centre चलाते हैं या चलाने की सोच रहे हैं, तो मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब जरूर कर लेना है। आपको बहुत सारी जानकारियाँ मिलेंगी इसमें और प्रैक्टिकल जानकारियाँ मिलेंगी, क्योंकि मैं कोई स्पेयर पार्ट बेचने वाला या मशीनें बेचने वाला, वैक्यूम क्लीनर बेचने वाला ऐसा नहीं हूँ। मैं यहाँ पर काम करता हूँ, अपने ग्राहकों को सेटिस्फाई करता हूँ, उनकी गाड़ी को वॉश करता हूँ, ड्राई क्लीन करता हूँ, सेरेमिक कोटिंग, रबिंग, हर चीज़ करता हूँ। तो यहाँ पर आपको एक ऐसे बंदे से नॉलेज मिलेगी जो ये काम कर रहा है। ऐसा नहीं कि काम आता जाता नहीं है, खाली मशीनें बेच रहा है, ऐसा नहीं है। देखो, आपको सही मशीनें वही बता सकता है जो बंदा उस मशीनों को रोज इस्तेमाल कर रहा है। पाँच पाँच साल, छः छः सालों से मैं उन मशीनों को इस्तेमाल कर रहा हूँ, खेल रहा हूँ उनके साथ, खराब हो रही है खोलता हूँ उनको, जोड़ता हूँ, कहाँ से पार्ट्स मंगाने हैं जानता हूँ। ऐसी कुछ प्रॉब्लम आती है तो मैं आपकी हेल्प कर दूंगा कि यार आपकी ये मशीन है, आपका ये वैक्यूम क्लीनर है, आपका जो भी इक्विपमेंट है मैं यूज कर रहा हूँ, आप भी इसको लीजिए, और प्रॉब्लम आएगी तो मैं मंगा के दे दूंगा या आपको लिंक दे दूंगा या आपको नंबर दे दूंगा कि आप यहाँ से ले लो। तो आ, कभी भी Washing Centre आप खोलना चाह रहे हैं या आपके पास ऑलरेडी Washing Centre है, तो आप सबसे पहले तो मेरा चैनल सब्सक्राइब करो तुरंत अभी, और उसके बाद जो भी दिक्कत परेशानी आ रही है तो मुझे फ़ोन के थ्रू बात करो आप, ठीक है। और फ़ोन कब करना है, रात के 8 बजे से 11 बजे तक आप कर सकते हैं फ़ोन। और दिन के टाइम पे मैं बिजी रहता हूँ, काम करता हूँ, और जब मुझे फुर्सत मिलती है तो मैं ये <laughs> वीडियो बना देता हूँ। तो चलो ठीक है, बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। और जिसने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब बटन दबा दो, और कोई दिक्कत परेशानी आ रही तो कॉल कर सकते हो, नंबर डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।